Welcome to this highly requested video के NISM certifications करने चाहिए या नहीं, ये क्या होते हैं। आज के वीडियो में आपको ए टू जेड समझाऊंगा कि ये किसके लिए होते हैं और किस पॉइंट पर इन सर्टिफिकेशंस को परस्यू करना एक सेंसिबल आइडिया है। अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूं। रिसेंटली मुझे एक कमेंट आया था ये कहकर कि CFA पे तुमने इतने पैसे क्यों बर्बाद कर दिए, इससे अच्छा तुम NISM की रिसर्च एनालिस्ट वाली सर्टिफिकेशन कर लेते। तो ये कमेंट पढ़ते से मैंने सबसे पहली चीज की वो थी जोर जोर से हंसना। और फिर दूसरी चीज मैंने सोचा कि मैं इस पर एक वीडियो बना दूं ताकि ये कंफ्यूजन क्लियर हो जाए कि NISM एग्जैक्टली करियर के किस पॉइंट पर करना है, क्योंकि कई सारे ऐसे भी लोग हैं जो सीरियसली कंफ्यूजन से पूछते हैं कि भैया मैं CFA करूं या NISM करूं या फिर BBA करूं। देखिए, पहले तो समझिए कि ये तीनों काफी अलग-अलग कोर्सेज है और ये सिवियरली डिपेंड करेगा कि आपको करियर में क्या करना है। लेकिन एक चीज मैं आपको 100% गारंटी के साथ कह सकता हूं कि NISM के जो सर्टिफिकेशंस है वो ना तो CFA, ना FRM, ना CA, ना CS के ऑल्टरनेटिव्स है। आप ही सोचिए, CA जो एक बहुत ही डिफिकल्ट तीन स्टेजेस की एग्जाम होती है जो आपको अकाउंट्स के बारे में, ऑडिटिंग के बारे में लिटरली ए टू जेड सिखाती है, as compared against a one month online course जो आप शायद कोर्सेरा जैसी वेबसाइट से करते हो। बहुत फर्क है, राइट? NISM के केस में भी वही सेम चीज है। तो चलिए बात करते हैं कि NISM किसके लिए बना है, कब करना चाहिए और इसके कोई फायदे भी है या नहीं। एक स्पॉइलर देता हूं, इस इंट्रो के बेसिस पे ऐसा मत सोचना कि फायदे बिल्कुल नहीं है, बहुत सारे फायदे हैं NISM करने के। वीडियो एंड तक देखना, हर एक चीज बताऊंगा। अब पहले समझिए NISM क्या है। ये एक इनिशिएटिव है जो भारत के रेगुलेटर सेबी ने निकाला है। अब ये बात तो आप जानते हैं कि जो securities exchange board of India है वो स्टॉक मार्केट को, कैपिटल मार्केट्स को रेगुलेट करता है, यानी कि वो देखता है कि यहाँ पे सारी चीजें सही से चल रही है या नहीं। तो इनका ही एक एजुकेशनल इनिशिएटिव है, that is the National Institute of Securities Market. यहाँ पे इनका ये काम है कि हमको इंश्योर करना है कि जो सारे लोग स्टॉक मार्केट रिलेटेड फील्ड्स में पढ़ाई कर रहे हैं वो सही से पढ़ पा रहे हैं या नहीं, वो इस फील्ड को, इस एनवायरनमेंट को अच्छे से समझते हैं या नहीं। और अब कई सारे ऐसे लोग होते हैं जो इस फील्ड में इंटरेस्टेड होते हैं या इस फील्ड में स्विच करना चाहते हैं या इस फील्ड के बारे में सिंपली सीखना चाहते हैं, लेकिन ये सारे लोग कोई प्रोफेशनल डेजिग्नेशन परस्यू नहीं करते, जैसे मान लीजिए CA, CFA या CS। तो ऐसे सारे लोगों के लिए एक ऐसी जगह होनी चाहिए जहां पर वो एक रिलायबल सोर्स से पढ़ सकें, सही कंटेंट पढ़ सकें जो अप टू डेट है और तो और सबसे इंपॉर्टेंट जो इंडियन मार्केट्स की तरफ टेलर्ड है। तो इसी चीज को सॉल्व करने सेबी ने NISM शुरू किया, जहां पे आपको मल्टीपल सर्टिफिकेशन कोर्सेज मिलते हैं। ये सारे सर्टिफिकेशन कोर्सेज के कुछ कॉमन फीचर्स है। सबसे पहले ये बहुत ही ज्यादा अप टू डेट है और रिलायबल है क्योंकि ये डायरेक्टली सेबी से आ रहे हैं। दूसरी चीज, हर एक कोर्स का ड्यूरेशन काफी शॉर्ट है और आप इसको इजीली किसी भी कोर्स या जॉब के साथ कर सकते हैं। टिपिकली 100 मार्क के पेपर्स होते हैं, नेगेटिव मार्किंग भी होती है, लेकिन आप आसानी से एक कोर्स एक से दो महीने के अंदर कर सकते हो along with your full time job और डिग्री। अलग-अलग सब्जेक्ट्स के कोर्सेज है जैसे इक्विटी डेरिवेटिव्स या फिर रिसर्च एनालिस्ट या फिर म्यूचुअल फंड फाउंडेशन या फिर एडवाइजरी।
ऐसे मोर देन 20 कोर्सेज है। और इससे पहले कि कोई कमेंट्स में सवाल पूछे, NISM की एक डिप्लोमा भी एग्जिस्ट करती है जो एक post graduate diploma in management है, स्पेसिफिकली फॉर सिक्योरिटीज मार्केट। अब इस चीज को आप इन कोर्सेज के साथ कंफ्यूज मत करना, ये एक प्रॉपरली सेपरेट डिग्री है, ये अलग है, इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। तो अब दो सवाल ये आते हैं कि सबसे पहले इनमें से मैं कौन सा सर्टिफिकेशन परस्यू करूं और दूसरा मैं सर्टिफिकेशन परस्यू क्यों करूं, इससे मेरे करियर में क्या फायदा मिलने वाला है। चलिए दोनों चीजें अच्छे से समझते हैं। देखिए, NISM में 20 से भी ज्यादा कोर्सेज है इन मल्टीपल कैटेगरीज। जैसे अगर हम सिर्फ डेरिवेटिव्स की बात करें तो इक्विटी डेरिवेटिव्स के साथ ही currency derivatives, interest rate derivatives, commodity derivatives पर तक कोर्सेज है। कंप्लायंस पर एक फाउंडेशनल कोर्स है, उसी के साथ रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट्स पर कोर्सेज है, mutual fund distributor, mutual fund foundation, retirement adviser, research analyst, ऐसे मल्टीपल कोर्सेज है। अब इसका यह मतलब तो नहीं कि आप सारे कोर्सेज एक साथ बैठ के कर लो, ये तो बहुत ज्यादा हो जाएंगे एंड ऑनेस्टली नेसेसरी भी नहीं है। मेरे हिसाब से 4 से 5 कोर्सेज काफी ऑप्टिमल है और इनको सबको करने का कॉस्ट भी 8,000 रुपए से कम ही होगा। और ये 4 या 5 कोर्सेज आप कुछ इस तरह सेलेक्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको किस चीज में इंटरेस्ट है या फिर आपको किस वर्क प्रोफाइल को टारगेट करना है। जैसे मान लीजिए आपको मर्चेंट बैंकिंग काफी इंटरेस्टिंग लगती है तो आप उसका सर्टिफिकेशन कर सकते हो जहां पे IPO, rights issue, follow on public offering जैसे सब्जेक्ट्स डिस्कस्ड है। या फिर अगर आपको किसी कंपनी के ट्रेडिंग डेस्क पर काम करना है तो आप डेरिवेटिव्स के कोर्सेज देख सकते हो। साथ ही अगर आपको रिसर्च एनालिस्ट बनना है तो आप वो सर्टिफिकेशन देख सकते हो। तो प्योरली बेस्ड ऑन आपको किस चीज में इंटरेस्ट है या फिर आप कैसा रोल टारगेट करना चाहते हो अपनी प्रोफेशनल जर्नी पे, इसके बेसिस पे आप कोर्सेज सेलेक्ट कर सकते हो। अब रही बात सबसे गोल्डन क्वेश्चन की, क्या ये सर्टिफिकेशन यूजफुल है और ये किसने करने चाहिए करियर के किस पॉइंट पर। देखिए, सबसे पहले अगर आप इन सर्टिफिकेशंस को डेजिग्नेशंस के साथ कंपेयर करोगे जैसे CA या CFA, तो ऑब्वियसली वो एक फेयर कंपैरिजन नहीं है। इन सर्टिफिकेशंस को करने कुछ महीने लगते हैं, ऑन दी अदर हैंड इन डेजिग्नेशंस को परस्यू करने सालों लग जाते हैं। लेकिन अगर आप किसी दिन जाकर इन डेजिग्नेशंस को परस्यू करना चाहते हो या फिर अगर आप अपने एग्जिस्टिंग करियर से फाइनेंस में स्विच करना चाहते हो या फिर अगर आप एक स्टूडेंट हो और बहुत ज्यादा कंफ्यूज्ड हो, सिर्फ ये देखना चाहते हो कि मुझे फाइनेंस में इंटरेस्ट है या नहीं, तो NISM is the place to be. ये कोर्सेज काफी डिटेल्ड और वैल्यू पैक्ड है। यहाँ पे आपको अच्छी तरह से एक आइडिया मिल जाएगा कि आप अगर ये पर्टिकुलर फील्ड टारगेट कर रहे हो, जैसे मान लो डेरिवेटिव्स, तो यहाँ पर एग्जैक्टली क्या चीजें एक्सपेक्ट कर सकते हो। या फिर अगर आप कल को एमबीए फाइनेंस के लिए अप्लाई करते हो किसी यूनिवर्सिटी में और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है, तो आपके सीवी पर NISM के कोर्सेज फाइनेंस के फील्ड में आपको एक एज दे सकते हैं। और ये एज इसीलिए देंगे क्योंकि ये सारे courses unlike other courses require करते हैं कि आप कंटिन्यूअस लर्निंग की जर्नी कभी ना छोड़ो। मतलब मान लीजिए आज आपको NISM का एक सर्टिफिकेट मिल गया, अब 3 सालों बाद ये सर्टिफिकेशन एक्सपायर हो जाएगा। यहां पर आपके पास दो ऑप्शंस है, या तो आप फिर एक बार ये एग्जाम देते हो और आपको 3 सालों के लिए एक्सटेंशन दे दिया जाएगा, या फिर आप NISM के CPE प्रोग्राम के लिए एनरोल करते हो। CPE माने कंटिन्यूइंग प्रोफेशनल एजुकेशन। देखिए, अब सेबी रिकॉग्नाइज करता है कि भारत का स्टॉक मार्केट बहुत तेजी से ग्रो हो रहा है, इसीलिए यहां पर हर महीने नए नए रूल्स आते हैं। तो नेचुरली आप अगर NISM करते हो तो आपने अपडेटेड रहना है। अब ये जो सीपीई प्रोग्राम होता है वो बेसिकली एक लेक्चर होता है जिसकी एक दिन की ड्यूरेशन होती है। आपको इस लेक्चर को अटेंड करना है, पूरी तरह से देखना है कि क्लास में क्या सिखाया जा रहा है, क्या चेंजेस है, और उसके बाद लेक्चर के एंड पर एक छोटी सी टेस्ट देनी है। ये कंप्लीट करते से आपको फिर एक बार एक एक्सटेंशन मिल जाएगा। बेसिकली ऐसा एक प्रोग्राम जो रिक्वायर करता है कि आप अप टू डेट रहे, ये दिखाता है कि आपकी कमिटमेंट है इस फील्ड में, आप सच में इस फील्ड में इंटरेस्टेड हो और अप टू डेट रहने एफर्ट भी ले रहे हो। ये चीज जो होती है वो इंटर्नशिप्स या फिर आर्टिकलशिप या फिर एमबीए के कॉलेज एप्लीकेशंस में आपको एक एडवांटेज दे सकती है। या फिर मान लीजिए आप कॉलेज में पढ़ रहे हो और आपको लगता है कि फाइनेंस मुझे थोड़ा बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, चलिए ट्राई करते हैं। मैं अब फाइनल ईयर में हूं तो CA या फिर CFA की पहली एग्जाम के लिए रजिस्टर करूं या नहीं, ये लीप लेने के पहले आप NISM में जाके टेस्ट द वाटर्स वाली सिचुएशन कर सकते हो। आप ये चीज देख सकते हो कि आपको सच में ये फील्ड कैसा लगता है, इस फील्ड के कंटेंट्स को पढ़ने के बाद आपको मजा आता है या नहीं। अब मुझे तो फाइनेंस में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है, तो जब मैंने CFA level 1 के लिए रजिस्टर किया और पढ़ाई शुरू की, मुझे बहुत ज्यादा मजा आया। लेकिन what if मैं एक ऐसा बच्चा था जिसे फाइनेंस में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं पर मार्केटिंग में है। अगर मैं पहले रजिस्टर करके बाद में देखता कि मुझे मजा आ रहा है या नहीं, तो अस्सी हजार रुपए चले जाते। So just to get a good idea of the finance industry, ये सारे कोर्सेज बहुत अच्छे हैं। एक और बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्लियर करता हूं जो बहुत सारे लोगों को है, जो मुझसे भी कई बार पूछा गया है कि अगर मैं NISM का रिसर्च एनालिस्ट सर्टिफिकेशन करता हूं तो क्या मैं एक सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट बन जाऊंगा, क्योंकि NISM जो है वो तो सेबी का ही इनिशिएटिव है ना। The answer is no. The research analyst certification is simply a course. और एक सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट बनने आपको फाइनेंशियल मार्केट्स में मिनिमम पांच सालों का वर्क एक्सपीरियंस होना जरूरी है। उसकी एक प्रॉपर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होती है जो NISM से कंप्लीटली अलग है। ये चीज मैं इसलिए हाईलाइट कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं, इनफैक्ट लोग भी है जो टेलीग्राम चैनल चलाते हैं, NISM की सर्टिफिकेशन लेने के बाद ये कहते हैं कि मैं एक सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हूं। Please keep in mind that SEBI registered RA और NISM का RA सर्टिफिकेशन ये दोनों अलग चीजें हैं। ये भी वही सेम हिसाब है, कोर्सेरा से एक महीने का अकाउंटिंग कोर्स करना वर्सेस CA करना। इसके अलावा अगर आपके दिमाग में कोई भी डाउट्स है तो उन्हें कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए, I will try my best to answer them. और साथ ही आप इस चैनल पे और क्या देखना पसंद करेंगे वो भी बताइए। अगर आपको इस वीडियो से कोई भी वैल्यू मिलती है तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम इन वीडियोस पे बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं। I see you in the next one.